सो, काफ़ी सारे लोग कह रहे थे कि सर अपने वीडियो को कंप्लीट तो कर दिया राइट प्रोजेक्ट बना दिया जैसे तैसे और उसको एक जिप फाइल में पैक करके अपने डिस्क्रिप्शन में भी लिंक डाल दिया बट उसको अगर हमें रियल होस्टिंग पे सेटअप करना तो कैसे करेंगे राइट डेटाबेस कैसे क्रिएट करेंगे होस्टिंग पे फाइलें कैसे डालेंगे ये भी बता दो ज़रा। तो hey guys it's me Ninja you watching my channel और मैं लेके आ गया वीडियो जिसमें कि हम देखेंगे कि जो भी हमने प्रोजेक्ट बनाया है अभी राइट सोशल मीडिया को जो हमने प्रोजेक्ट बनाया उसको कैसे हम इंटरनेट पर डालेंगे राइट और ये काफ़ी मज़ेदार और सिंपल सा एक इन्फॉर्मेटिव वीडियो होने वाला है राइट तो या तो अगर तुम वेब डेवलपमेंट से रिलेटेड वेब डेवलपमेंट में इंटरेस्टेड हो हल्के से भी तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हो क्योंकि मैं वेब डेवलपमेंट से रिलेटेड मज़ेदार वीडियोस लेके आता रहता हूँ राइट और कंग्रेचुलेशंस ठीक है, हमने वन के कंप्लीट कर लिया राइट या सो या hey hey cut to the intro and without wasting time start करते हैं। ओके, तो देखो सबसे पहले हम क्या करेंगे? अब ये वो वीडियो है मतलब पार्ट टेन सोशल मीडिया वाली वेबसाइट का जिसके डिस्क्रिप्शन में तुम्हें लिंक मिल जाएगा राइट तुम्हें वहाँ पे जाना है वहाँ पे जाने के बाद ये देखोगे कहाँ गया कहाँ गया? Social networking website complete project code right Google Drive की लिंक है ये इस पर सिंपली तुम्हें क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद तुम्हारे सामने पिक्टोग्राम अंडरस्कोर कंप्लीटेड और जिप करके एक फाइल आ जाएगी इसको तुम्हें डाउनलोड कर लेना है। ज़्यादा बड़ी साइज़ नहीं होगी इस फाइल की मेरे ख्याल से थ्री पॉइंट कुछ एम बी का होगा समथिंग तुम देख सकते हो यहाँ पे हमारा डाउनलोड स्टार्ट हो चुका है डाउनलोड कंप्लीट भी हो गया राइट अब यहाँ हम देखेंगे तो यहाँ पे देख सकते हो पिक्टोग्राम कंप्लीटेड थ्री डॉट जिप ये डाउनलोड हो चुका है। डाउनलोड होने के बाद ये जो, अब मैं बता दूं कि विंडो अगर तुम टेन यूज़ कर रहे हो या एट यूज़ कर रहे हो या सेवन भी यूज़ कर रहे हो तो उसमें राइट क्लिक करोगे तो यहाँ पे एक्सट्रैक्ट ऑल का ऑप्शन एक आता है। बट अगर तुम्हें नहीं पता कि कैसे एक्सट्रैक्ट करना है, तुम किसी सॉफ्टवेयर के थ्रू कर सकते हो, करना चाहते हो तो तुम विन रार नाम का सॉफ्टवेयर यूज़ कर सकते हो, जिसका डाउनलोड लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। इंस्टॉल करने के बाद तुम्हारे पास कुछ इस तरीके का आ जाएगा आइकन बना हुआ जिप फाइलों के ऊपर। तुम्हें यहाँ पे राइट क्लिक करना है, राइट क्लिक करके विनरार पे जाना है, देन यहाँ पे एक्सट्रैक्ट टू पिक्टोग्राम कंप्लीटेड पे क्लिक कर देना है। राइट क्लिक करने के बाद यहाँ पे देख सकते हो पिक्टोग्राम कंप्लीटेड आ गया। इसको खोलेंगे तो इसके अंदर तुम्हें ये फाइलें मिलेंगी, ये डेटाबेस की फाइल है, ये हमारे एसेट्स हैं, ये एडमिन का फोल्डर है, index dot P H P है, राइट। तो अब इन सबको हम क्या करेंगे, इन सबको अपने सर्वर पर डालेंगे, रियल सर्वर पे। यहाँ पे मैं free hosting यूज़ कर रहा हूँ क्योंकि मैं मान के चल रहा हूँ कि सबके पास पेड होस्टिंग नहीं होगी, राइट। तो हम यहाँ पे triple zero web host dot com use कर रहे हैं, राइट। इसलिए फ्री है और जिन लोगों को इस पर भरोसा नहीं तो देख सकते हो ये पावर्ड है होस्टिंगर से। होस्टिंगर बहुत अच्छी खासी वेबसाइट है वेब होस्टिंग्स के लिए, राइट। तो यहाँ पे हम फ्री वेब होस्टिंग वाला प्लान लेते हैं, फ्री साइन अप पे क्लिक करते हैं एंड देन वेट करते हैं साइन अप पेज खुलने का, ठीक है। यहाँ पे देख सकते हो साइन अप पेज खुल चुका है। तो मैं यहाँ पे फॉर्म भर के साइन अप कर सकता हूँ या तो डायरेक्ट लॉग इन विद गूगल पे क्लिक कर सकते हो, तुम्हारी मर्जी है, जिस भी तरह से चाहो उस तरह से लॉग इन कर लो। मैं लॉग इन विद गूगल पे क्लिक करता हूँ एंड वेट करता हूँ। Okay, log in with Google पे मैंने क्लिक कर लिया। मैं नीचे आऊँगा और अपनी ये whomonugiri@gmail.com वाली ईमेल आईडी को सिलेक्ट कर लेते हैं एंड वेट करते हैं। और ओके, तो देख सकते हो लॉगिन करते ही ऐसा कुछ आ गया, हे there who Monogiri. यहाँ पे अगर तुम छेड़खानी करना चाहते हो कर सकते हो, लेकिन मैं नहीं करूँगा। सबसे नीचे देखोगे it's not my first review, right. इसको मैं ये बोलना चाह रहा हूँ कि भाई देख मैं पहली बार नहीं आ रहा हूँ, मुझे पता कैसे करना चाहिए, राइट। तो मैं यहाँ पे क्लिक कर दूंगा। यहाँ पे क्लिक करने के बाद हमसे वेबसाइट नेम पूछा तो कि ऑप्शनल होता है, और ये पासवर्ड होता है जो कि तुम्हें आगे यूज़ में आएगा। वैसे तुम इसको फॉरगेट कर सकते हो इजली, बट मैं इसको स्टोर करके रख रहा हूँ क्योंकि ये आगे नीड पड़ेगी हमें इसकी, ठीक है। तो मैं इस पासवर्ड को यहाँ से कर लेता हूँ कॉपी और नोट पैड में यहाँ पे पेस्ट कर देते हैं कुछ इस तरीके से, राइट। ओके, अब मैं वेबसाइट का नाम दे देता हूँ जो कि है पिक्टो। अब क्योंकि यहाँ पे नाम जो तुम्हें यूनिक देना पड़ेगा, राइट, नाम जो है यहाँ पे ये यूनिक रहेगा, तो ऐसा नहीं कि तुम कुछ भी दे दो, यहाँ पे देना पड़ेगा, क्योंकि इसी से तुम्हें फ्री एक डोमेन भी मिलेगा ट्रिपल ज़ीरो वेब होस्ट का, तो इसलिए तुम्हें यूनिक नाम देना पड़ेगा। अब यहाँ पे पिक्टोग्राम बाय डेव निंजा नहीं आएगा क्योंकि मैं पता नहीं क्यों नहीं आएगा, ऑलरेडी किसी ने ले रखा है, अजीब बात है, पर हाँ ले रखा है। तो यहाँ पे लिख देता हूँ pictogram project, right, then submit करते हैं एंड वेट करते हैं। ओके, और अगर तुम्हारी नेट की स्पीड अच्छी नहीं है तो तुम्हें स्लो स्लो होती हुई चीज़ें दिख सकती है अपने होस्टिंग पे, अपने वेब होस्टिंग पे जब भी तुम फाइल डालो या कुछ करो तो मुझे मत बोलना, वो तो डिपेंड करे तुम्हारा नेट कैसा। अब देखो यहाँ पे हमारे पास इसने तीन ऑप्शन रखे हैं, हमारा जो इनका जो वेबसाइट बिल्डर है उसको यूज़ कर लो, वर्डप्रेस इंस्टॉल कर लो या upload website. जैसी बात है हम upload website पर क्लिक करेंगे क्योंकि हम अपनी खुद की साइट अपलोड करना चाहते हैं। अब जैसे इस पर क्लिक करोगे ना तो देखो एक फाइल मैनेजर खुल जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पे देख सकते हो यहाँ पे एक फाइल मैनेजर खुल गया है, बट हम यहाँ से अपलोड नहीं करेंगे। क्यों? वैसे नॉर्मली तो किसी भी होस्टिंग पे तुम यहाँ से अपलोड करोगे तो हो जाएगा काम, जिप फाइल में बना दो, जिप फाइल को यहाँ पे अपलोड कर दो, देन यहाँ पे एक्सट्रैक्ट कर दो, बट इस केस में नहीं होगा। क्यों? क्योंकि ये ट्रिपल जीरो वेब होस्ट है, यहाँ पे अगर तुम जिप फाइल अपलोड करोगे बिल्कुल हो जाएगा, बट जब एक्सट्रैक्ट करोगे तो एक्सट्रैक्ट नहीं होगा, कुछ प्रॉब्लम देता है। इसलिए हम यहाँ पे यूज़ करेंगे फाइलजिला को। अब फाइलजिला क्या है? तो फाइलजिला एक सॉफ्टवेयर है एफटीपी के लिए। एफटीपी क्या है? फाइल ट्रांसफ़र प्रोटोकॉल है, जिसके थ्रू तुम आ, किसी रिमोट सर्वर पे अपने सिस्टम के डेटा को ट्रांसफ़र कर सकते हो, राइट। तो हम उसी का यूज़ करेंगे। ये एक रिमोट सर्वर है, मेरा सिस्टम एक लोकल सर्वर है, मैं लोकल सर्वर से रिमोट सर्वर पे डेटा ट्रांसफ़र करूँगा। अब एक बात याद रखना कि जो भी हमारी, जितना भी हमारा वेबसाइट का कंटेंट होता है वो सब हम पब्लिक अंडरस्कोर एच टी एम एल में रखते हैं किसी भी होस्टिंग पे। वहाँ पे एक फोल्डर होगा पब्लिक अंडरस्कोर एच टी एम एल, उसी के अंदर सारा डेटा रखते हैं, क्योंकि ये इसी के अंदर जो चीज़ें वही दिखेंगी मेन वेबसाइट पे जब यू आर एल को तुम खोलोगे, राइट। तो हम यहाँ से अपलोड नहीं करेंगे, इसलिए हम इसको तो यहाँ से बंद कर देते हैं। ओके, अब जब यहाँ से मैंने बंद कर दिया तो जहाँ रिडायरेक्ट जहाँ से मैं हुआ था उस पेज पर कुछ इस तरीके का तुम्हें दिख रहा होगा, राइट। यहाँ पर कुछ देख सकते हो ऐसा, ये भी देख सकते हो यहाँ पे मेरा प्रोजेक्ट बन गया, ये मेरे को एक यूआरएल मिल गया, मैं इस यूआरएल को खोल लेता हूँ। ये हमारे प्रोजेक्ट का यूआरएल है, जहाँ पे हम जब अपना प्रोजेक्ट डाल लेंगे तो इस यूआरएल पे लाइव होगा, pictogram project dot triple zero web host app dot com. तुमने जो नाम दिया होगा उसी नाम से मिलेगा, dot triple zero web host app dot com से मिलेगा, ऐसा कुछ। अब हम आगे का देखते हैं। यहाँ पे देखोगे तो मैनेज वेबसाइट का ऑप्शन आ रहा है, मैं मैनेज वेबसाइट पे क्लिक कर लूँगा एंड वेट करेंगे, ठीक है।
ओके, तो मैनेज वेबसाइट पे हमने क्लिक किया तो यहाँ पे देख सकते हो, आ सकते आगे। अब हमें क्या चाहिए, हमें अब एफटीपी का एक्सेस चाहिए। एफटीपी का एक्सेस कैसे मिलेगा, तो सिंपली यहाँ पे तुम्हें वेबसाइट सेटिंग्स में जानी है। वेबसाइट सेटिंग में जाने के बाद जनरल में जाना है। अब जब तुम जनरल में जाओगे तो देख सकते हो यहाँ पे एफटीपी डिटेल इन्फॉर्मेशन दे रखी है, राइट। फाइल ट्रांसफर ऑन हो रखा है और ऑन होना चाहिए। और नीचे तुम्हें होस्ट, पोर्ट, यूजर नेम और पासवर्ड, वो पासवर्ड जो कि तुमने अभी हम हमने जब वेबसाइट का नाम डाला था उसके नीचे एक पासवर्ड था, वो पासवर्ड जो कि हमने नोटपैड में कॉपी भी करके रखा हुआ है, राइट। तो यही पासवर्ड हमें देना है यहाँ पे फाइलजिला को। फाइलजिला कहाँ से डाउनलोड होगा तो मैं उसकी लिंक भी डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, डाउनलोड करके इंस्टॉल कर लेना। कुछ इस तरीके का आइकन तुम्हारा डेस्कटॉप बन जाएगा, फाइलजिला क्लाइंट, राइट। तुम्हें डबल क्लिक करके इसको ओपन कर लेना है। अब किसी भी रिमोट सर्वर को हम कैसे जोड़ते हैं अपने फाइलजिला से, तो यहाँ पे देख सकते हो होस्ट मांग रहा है, यूजर नेम मांगता है, पासवर्ड मांगता है, पोर्ट मांगता है, राइट। और यहाँ पे देखो तो यहाँ पे हमारे पास सभी चीज़ें, राइट। तो मैं यहाँ से इसको कॉपी कर लेता हूँ। सबसे पहले होस्ट को, यहाँ पे मैंने होस्ट पेस्ट कर दिया। देन यूज़र नेम मांग रहा है, ये यूज़र नेम हो गया मेरा, मैंने यूज़र नेम पेस्ट कर दिया। देन ये मुझसे पासवर्ड मांग रहा है, पासवर्ड यहाँ पे हमने कॉपी कर रखा है, मैं यहाँ से पासवर्ड कॉपी कर लेता हूँ और यहाँ पे पासवर्ड डाल देता हूँ। अब ये मुझे पोर्ट पूछ रहा है, पोर्ट 21 होता है एफटीपी का, तो मैं यहाँ पे 21 डाल देता हूँ और क्विक कनेक्ट पर क्लिक कर देते हैं। अब तुम देखोगे तो ये क्विक कनेक्ट हो रहा है, ओके। और यहाँ पे हमारा रिमोट सर्वर जो देख सकते हो, रिमोट साइट लिखा हुआ है, यहाँ पे ये लॉगिन हो चुका है, राइट। पब्लिक अंडरस्कोर एचटीएमएल आ रहा है, सेम जैसा हमें फाइल मैनेजर में दिख रहा था बिल्कुल वैसा ही फोल्डर स्ट्रक्चर यहाँ पे भी दिख रहा है। अब हम इसके अंदर फाइलें कैसे डालेंगे, तो पब्लिक अंडरस्कोर एचटीएमएल पे ऐसे ओपन कर लेना डबल क्लिक करके, और यहाँ पे अपनी फाइलों को डालना, बहुत ईजी डालना। इस साइड जो है ये तुम्हारा सिस्टम है, राइट। यहाँ पे तुम अपने सिस्टम का डेटा एक्सेस कर सकते हो और यहाँ पे रिमोट सर्वर का डेटा एक्सेस कर सकते हो। तुम यहाँ से ड्रैग करके यहाँ ड्रॉप कर दोगे तो फाइल डेटा ट्रांसफर हो जाएगा, बहुत सिंपल, ओके। तो यहाँ पे तो देखोगे अगर, तो यहाँ पे ये फाइलें जो मैंने एक्सट्रैक्ट की थी वो यहाँ पे ऑलरेडी हैं, ठीक है, ऑलरेडी हैं। अब तुम्हारे केस में यहाँ पे हो सकता है कुछ और खुला हो, माई कंप्यूटर खुला, जो भी खुला हो। तुम्हें बेसिकली क्या करना है, मान लो कि हम सी ड्राइव में हैं, मान लो कि हम यहाँ पे कुछ सी ड्राइव के अंदर हैं, ऐसा ऐसे किसी जगह पे, राइट। अब तुम्हें अपने यहाँ पे क्या करना है, जहाँ भी तुमने अपनी फाइल को रखा है, जिस फाइल को तुम यहाँ पे ट्रांसफ़र करना चाहते हो उसको ओपन करना है। तो मैं ओपन कर लेता हूँ यहाँ से, ठीक है। मैं यूजर्स में जाता हूँ, यूजर्स में जाने के बाद whomonugiri पे जाता हूँ, और इसमें जाने के बाद डाउनलोड्स पे जाते हैं। अब डाउनलोड्स मैंने क्लिक किया तो यहाँ पे डाउनलोड के सारे मेरे फोल्डर्स आ गए, राइट। तो मैं यहाँ पे कंप्रेस्ड के अंदर जाऊँगा, कंप्रेस्ड के अंदर देखोगे पिक्टोग्राम अंडरस्कोर कंप्लीटेड नाम का फोल्डर बना हुआ है, मैं इसको ओपन कर लूँगा। यहाँ पे देखोगे तो यहाँ पे सारी फाइलें मुझे दिख रही हैं, राइट। तो मुझे इन सभी फाइलों को इसके अंदर ट्रांसफ़र करना है ब्लैंक डीबी डॉट सीक्वल को छोड़ के, क्योंकि ये हम डेटाबेस में इम्पोर्ट करेंगे तो हमें अपने फाइल मैनेजर पर रखने की दिक्कत नहीं है, ठीक है। तो मैं क्या करूँगा, अब इंडेक्स डॉट PHP को सिलेक्ट करूँगा, एसेट्स को सिलेक्ट करूँगा, एडमिन को सिलेक्ट करूँगा, कंट्रोल दबा के मैं सिलेक्ट कर पा रहा हूँ मल्टीपल फाइल को, राइट। कंट्रोल होल्ड करके रखा है मैंने। मैं इनको ऐसे उठाऊंगा माउस से और यहाँ ले जाके छोड़ दूंगा, बस मुझे इतना करना है। और तुम्हारी नेट की स्पीड अच्छी होनी चाहिए। देख सकते हो यहाँ पे चौदह एम बी का डेटा है पूरा, क्योंकि हमने कंप्रेस किया था तो दो एम बी तीन एम बी का हो गया था, बट ये एक्सट्रैक्टेड में चौदह पॉइंट वन एम बी का डेटा है, ठीक है। तो हम अब वेट करेंगे। अभी ये क्या करेगा, सभी फाइलों को इसके अंदर ट्रांसफ़र कर लेगा, राइट। तो ये टाइम ले सकता है, डिपेंड करता है तुम्हारी नेट की स्पीड कैसी है।
तो अब मेरी आवाज़ तुम सब सुनोगे जब ये सारा डेटा वापस से पूरा पूरा ट्रांसफ़र हो जाएगा। तो थ्री टू वन। अब देखो यहाँ पे ये मुझसे पूछ रहा है ओवरराइट करने के लिए। तो देखो हो सकता है कि जब फाइलें अपलोड हो रही हो, राइट, तो बीच बीच में ये तुम्हें पॉपअप दिखे, तो बिना सोचे समझे ओवरराइट पे क्लिक करके यहाँ पे ओके कर देना है तुम्हें। क्योंकि ऐसा हो, क्यों होगा, क्योंकि अब देखो बाबा डेटा ट्रांसफ़र हो रहा था, क्योंकि ये एफ टी पी के थ्रू कर रहा है तो हर एक फाइल को एक एक करके ये ट्रांसफ़र करता है, राइट। तो बहुत बार क्या होता है कनेक्शन डिस्कनेक्ट हो जाता है, राइट, free hosting है, उतना स्ट्रॉन्ग सर्वर नहीं होता, तो ये एक फाइल आधी भेज रहा होता है, सर्वर डिस्कनेक्ट हो जाता है, तो फिर जब दोबारा रिकनेक्ट अब खुद को कर लेता है पर सेम फाइल को वापस भेजता है, तो सर्वर इसको कहता है कि भाई साहब क्या भेज रहे हो, ये फाइल तो ऑलरेडी है मेरे पास। तो ये कहता है नहीं भाई साहब तुम्हारे पास ऑलरेडी नहीं है, वो आधी अधूरी फाइल है, मैं दूसरा भेज रहा हूँ, इसको रखो वहाँ पे। तो ये ऑटोमेटिक नहीं कर सकता, इसलिए परमिशन पूछता है हमसे, तो हम इसे कहते हैं कि भाई साहब हाँ कर दे, सही कह रहा है, तो सारा फाइल फिर नया न्यूली फाइल वहाँ पे ट्रांसफर हो जाता है, ठीक है। तो ओवरराइट कर देना बिना सोचे समझे। ओके, तो तुम देख सकते हो यहाँ पे हमारी सारी फाइलें ट्रांसफ़र हो चुकी है सक्सेसफुली, राइट। अब देखो ये एक अच्छी चीज़ है, राइट। अब देखो यहाँ पे क्यू एम्प्टी हो चुका है, मतलब सारी फाइलें ट्रांसफर हो चुकी है। यहाँ पे बेसिकली साइज दिखता है जितना बचा होता है डेटा ट्रांसफर होने का, और यहाँ पे सक्सेसफुल ट्रांसफर दिख रहे हैं। तुम एक एक फाइल को देख सकते हो कौन कौन सी फाइल ट्रांसफर है, उसका साइज क्या है, राइट। या क्यू में कुछ नहीं बचा है, फेल ट्रांसफर एक भी नहीं, सारा सक्सेसफुली ट्रांसफर हो चुका है। मैं अपने अब ब्राउजर पे आता हूँ और जो लिंक है राइट इसको मैं रिफ्रेश कर लेता हूँ, देखता हूँ कि यहाँ पे क्या दिखता है। तो यहाँ पे देख सकते हो my S Q I connect access denied for user root at the rate bad using password no in plan, ठीक है, डेटाबेस is not connected. तो तुम देख सकते हो यहाँ पे हमें एरर दिख रहा है, ठीक है। तो अब इस चीज़ को हम कैसे फिक्स करेंगे, क्योंकि अभी हमने डेटाबेस कनेक्ट नहीं कर रखा इसलिए ये एरर दिख रहा है हमें। तो सबसे पहले हम, हम यहाँ पे डेटाबेस बनाएंगे। अब कैसे बनाएंगे, तो ये हमारी होस्टिंग है, राइट। हम होम पे जाएंगे, होम पे जाने के बाद यहाँ पे टूल्स पे क्लिक करेंगे। जब हम टूल्स पे क्लिक करेंगे तो देख सकते हो यहाँ पे डेटाबेस मैनेजर तुम्हें दिख रहा होगा। यहाँ पे तुम्हें सिंपली क्लिक करना है डेटाबेस मैनेजर पे और वेट करना है। यहाँ पे देख सकते हो डेटाबेस मैनेजर खुल गया। यहाँ पे तुम्हें न्यू डेटाबेस पे जाना और यहाँ पे एक डेटाबेस क्रिएट कर लेना है। मैं यहाँ पे क्रिएट कर लेता हूँ पिक्टोग्राम, और यहाँ पे नेम दे देते हैं पिक्टोग्राम, ठीक है। यहाँ पे देख सकते हो, आ, ओके ठीक है। तो यहाँ पे हमने डेटाबेस का नाम दिया, यहाँ पे हमें डेटाबेस का यूज़र नेम देना है। मैं दे देता हूँ डेव निंजा, राइट। ये रहा पासवर्ड, ठीक है। यहाँ पे पासवर्ड देखोगे तो ये रैंडम सा पासवर्ड है, ये भी तुम्हें ज़रूरी है, इसको भी तुम कॉपी करके किसी सेफ जगह पे रख लेना, ठीक है। मैं यहाँ पे लिख लेता हूँ डी बी पासवर्ड, ओके। तो ये हमारा पासवर्ड है, काफ़ी ख़तरनाक है। मैं यहाँ पे इसको क्रिएट पे क्लिक कर देता हूँ एंड then wait करते हैं और ओके। तो यहाँ पे हमारा देख सकते हो डेटाबेस क्रिएट हो चुका है। अब जो हमने नाम दिया था उसके स्टार्टिंग में ये कुछ प्रीफिक्स इसमें ऑलरेडी ऐड होगा, तो इसकी कोई टेंशन वाली बात नहीं है, free hosting है, राइट। तुम ये सोचोगे कि पेड होस्टिंग जैसे तुम्हें इज्जत और सर्विस मिलेगी, तो ऐसा नहीं है, राइट। अब यहाँ पे ये क्रिएटिंग डेटाबेस देख सकते हो, क्रिएटिंग डेटाबेस करा, हम इसका वेट करेंगे इसका भर जाने का, फिल पूरी तरीके से फुल हो जाने का।
ओके, तो देख सकते हैं यहाँ पे हमारे पास कंप्लीट हो चुका है प्रोसेस और यहाँ पे मैनेज का ऑप्शन आ गया, राइट। यहाँ पे देख सकते हो डीबी होस्ट हमारा, यहाँ पे डीबी यूज़र है और डीबी नेम है, राइट। ये तीनों ही चीज़ें हमें चाहिए, तुम्हें पता है कि हम इन सब का यूज़ डेटाबेस में अपने करने वाले हैं। ओके, तो यहाँ पे मैनेज पे मैं क्लिक करूँगा and then P H P my admin देख सकते हो यहाँ पे ऑप्शन आ रहा है। ये हमारा डीबी नेम है, डीबी यूज़र है, डीबी होस्ट है और यहाँ पे P H P my admin का ऑप्शन है। मैं P H P my admin पे क्लिक करूँगा, देख सकते हो एक दूसरा टैब खुल चुका है जहाँ पे हमारे पास आ, हमारा P H P my admin का यहाँ पे देख सकते हो एक्सेस है। ये बिल्कुल हमारे लोकल सर्वर जैसे दिख रहा हो तुम, अगर तुमने यहाँ पे नोटिस किया है तो, राइट। तो यहाँ पे तुम्हें क्या करना है, यहाँ पे तुम्हारा वो डेटाबेस क्रिएट हो रखा है, तुम्हें यहाँ पे क्लिक करना है। अभी के लिए एकदम ब्लैंक है। यहाँ पे हमें अपना वो जो एसक्यूएल फाइल हमने डाउनलोड की थी उसके अंदर जो एसक्यूएल फाइल थी उसको इंपोर्ट करना है। इंपोर्ट कैसे करेंगे, तो यहाँ पे देखो इंपोर्ट का ऑप्शन है, तुम्हें सिंपली इंपोर्ट पे क्लिक करना है। इंपोर्ट पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे चूज़ फाइल पे जाना है। चूज़ फाइल पे जाने के बाद दो फाइल को सिलेक्ट करना है जो कि हमने डाउनलोड किया था वीडियो के डिस्क्रिप्शन से। हम यहाँ पे सिलेक्ट कर लेते हैं। मैंने यहाँ पे सिलेक्ट कर लिया ब्लैंक डी बी डॉट सीक्वल और इसका नाम ब्लैंक क्यों है क्योंकि इसके अंदर से मैंने सभी यूजर्स और सभी मैसेजेस सब कुछ डिलीट कर रखा है, राइट। एकदम ब्लैंक है ताकि साइज़ कम रहे तो अपलोड जल्दी हो जाए, इसीलिए मैंने ऐसा किया। ठीक है, अब देख सकते हो हमने यहाँ पे अपलोड कर लिया। अब मैं वापस अगर डेटाबेस को खोलूँगा तो यहाँ पे हमारे सारे टेबल्स बने हुए हमें दिखने चाहिए। एंड देख सकते हो यहाँ पे हमारे पास admin block underscore list, comments, follow underscore list, likes, messages, notification, post, users, सारे ही यहाँ पे हमें अपने टेबल्स यहाँ पे बने हुए दिख रहे हैं। ठीक है, अब हमें क्या करना है, डेटाबेस को अपने प्रोजेक्ट से कनेक्ट करना है। अब हम फाइल मैनेजर को खोलेंगे। यहाँ पे फाइल मैनेजर पे क्लिक करना है बगल में ही, और यहाँ पे अपलोड फाइल का ऑप्शन आ रहा है, यहाँ पे सिंपली क्लिक कर देना ताकि हमारा फाइल मैनेजर खुल जाए। ठीक है, हम यहाँ से भी एडिट कर सकते हैं चाहे तो अपनी फाइलों को डायरेक्ट। ये फाइल मैनेजर के थ्रू हम एडिट कर रहे हैं, पर तुम डायरेक्ट ये फाइलजिला है जो यहाँ पे सर्वर कनेक्ट कर रखा है तुमने, यहाँ से भी एडिट कर सकते हो। कैसे, तो सिंपली तुम्हें कहाँ पे जाना है, एडमिन पे, एडमिन कह रहा हूँ, ओके बैक, तो मैं सिंपली एसेट्स में जाना है। एसेट्स में जाने के बाद PHP में जाना है और PHP में जाने के बाद कॉन्फ़िग में जाना है, और जिस भी फाइल को एडिट करना चाहते हो उस पर राइट क्लिक करके व्यू एडिट के यहाँ पर ऑप्शन दिख रहा होगा, इस पर क्लिक कर दोगे तो ये फाइल हमारी एडिटिंग एडिटिंग सॉफ्टवेयर में खुल जाएगी। पर क्या होगा ना कि बहुत लोगों में ये चीज़ नोटपैड में खुलेगी क्योंकि ये by default Visual Studio set नहीं हो रखा होता, इसे सेट करना पड़ता है। और वो सेट कैसे करता है तो ये मैं कभी और बताऊंगा, फिलहाल के लिए मैं इसे बंद कर देता हूँ क्योंकि मैं इसे डायरेक्ट अपने फाइल मैनेजर से करने वाला हूँ, राइट। फाइल मैनेजर यहाँ पे क्लिक करके हमने फाइल मैनेजर को ओपन किया है। ये रहा फाइल मैनेजर, यहाँ पे हम पब्लिक अंडरस्कोर एच पे जाएंगे और यहाँ पे हम एसेट्स में जाएंगे, यहाँ पे हम PHP में जाएंगे। PHP में जाने के बाद हमें पता है कि डेटाबेस की कॉन्फ़िगरेशन हमने config.php में कर रखी है, राइट। तो config.php को मैं यहाँ पे देख लेता हूँ कहाँ पे है। ओके, मैं पेजेस में आ गया, मुझे PHP में जाना था, ठीक है, PHP। अब देख सकते हो यहाँ पे config.php है, मैं यहाँ पे सिंपली इस पर राइट क्लिक कर सकता हूँ, यहीं से राइट क्लिक, और राइट क्लिक करूँगा तो आप देख सकते हैं ऑप्शन आ रहे हैं, इनमें से एक ऑप्शन है एडिट का। मैं एडिट पे क्लिक करूँगा। एडिट पे क्लिक करने के बाद ये एक एडिटर जैसा कुछ खुल जाएगा। यहाँ पे देख सकते हो DB name, DB host, user, password, ये सब दे रखा है। मुझे ये सब इन सब चीज़ों को चेंज करना है जो कि अभी मैंने जो क्रिएट किया उनकी डिटेल्स है। तो मैं यहाँ पे जाऊँगा वापस से डेटाबेस मैनेजर में।
और डेटाबेस मैनेजर में जाने के बाद यहाँ पे देख सकते हो सभी चीज़ें मुझे दिख रही हैं। मैं यहाँ पे क्लिक करूँगा तो मुझे फुल दिख जाएगा। अगर तुम यहाँ पे तुम्हें थोड़ा दिख रहा है तो तुम जैसे नेम पे क्लिक करोगे तुम्हें पूरा पूरा दिख जाएगा। मैं यहाँ पे से डीबी नेम यानी डेटाबेस का नेम कॉपी कर लेता हूँ और अपने फाइल मैनेजर पे जाता हूँ और यहाँ पे देख सकते हो ये डीबी नेम है। मैं एक्चुअली जूम कर देता हूँ थोड़ा ताकि तुम्हें बड़ा बड़ा दिखे, ठीक है। तो ये जो डीबी नेम है इसके अंदर की वैल्यू मैं चेंज कर देता हूँ इससे, देन वापस यहाँ पे आता है। अब जो ये यूज़र है, ठीक है, यूज़र की जो वैल्यू है वो मैं चेंज कर देता हूँ यहाँ से। जो होस्ट है उसे तुम लोकल होस्ट भी रहने दोगे तो भी चलेगा, क्योंकि लोकल होस्ट मतलब लोकल होस्ट, तो उससे वो एक्सेस कर लेगा, कोई बड़ी बात नहीं है। डीबी पासवर्ड हमें देना पड़ेगा। यहाँ पे जो हमने डेटाबेस का पासवर्ड कॉपी किया था ये हमें यहाँ से कॉपी करेंगे एंड देन पासवर्ड के बीच में जाकर पेस्ट कर देंगे। तो यहाँ पे हमने सभी चीज़ों को दे दिया है। मैं यहाँ पे क्या करूँगा, सेव एंड क्लोज, ठीक है। यहाँ पे मैंने सेव एंड क्लोज कर दिया। अब जो हमारी डोमेन है ये, इसको मैं यहाँ पे आके रिफ्रेश करूँगा तो यहाँ पे देखोगे हमारा जो प्रोजेक्ट है वो एक रियल डोमेन पे खुल रहा है, राइट। मैं यहाँ पे एक नया अकाउंट क्रिएट कर लेता हूँ। अब यहाँ पे अभी मेल नहीं जाएगा। ईमेल क्यों नहीं जाएगा? क्योंकि अगर तुम यहाँ पे मेल भेजने तो तुम्हें क्या करना पड़ेगा, देखो send code dot P H P है, यहाँ पे क्लिक करना है, क्लिक करना है, यहाँ पे राइट क्लिक कर लो। राइट क्लिक करने के बाद एडिट पे जाना है। एडिट पे जाने के बाद यहाँ पे देखो तो ये जो यूज़र नेम है, राइट, ये जो यूज़र नेम है, याद रखना ये जो यूज़र नेम है ब्लैंक है और जो पासवर्ड है ये भी ब्लैंक है। यहाँ पे तुम्हें क्या करना है, तो यहाँ पे तुम्हें अपने जीमेल का यूज़र नेम और पासवर्ड डालना है। और कौन से जीमेल अकाउंट का यूज़र नेम पासवर्ड डालना है, जिसका तुमने less secure app access enable कर रखा हो। अब ये क्या होता है लेस सिक्योर ऐप एक्सेस, तो यहाँ पे देख सकते हो यहाँ पे यूज़र नेम और पासवर्ड में जिस भी जीमेल अकाउंट का तुम यूज़र नेम और पासवर्ड डालोगे, चेक कर लें कि तुमने उसका less secure app access enable कर रखा हो। आज तुम्हें नहीं पता, तुम कह रहे हो सर ये आप अभी क्यों बता रहे हो, तो ये अभी नहीं बता रहा मैं, मैंने वीडियो में बताई है, तुमने देखी नहीं होगी वो बात अलग है। अगर जिन लोगों को पता है तो जानते हैं कि लेस सिक्योर ऐप एक्सेस क्या होता है, ठीक है। तो यहाँ पे डालना, अब यहाँ पे तुम डाल लेना, ठीक है। मैंने अगर तुम्हें डिटेल में देखना है कि कैसे क्या करना है, कौन से जीमेल अकाउंट की बात करूँ मैं, तो तुम इस वीडियो को देख सकते हो, इसमें मैंने डिटेल से बता रखा है, ठीक है। तो या तो यहाँ पे डालोगे तभी मेल जाएगा अपने जीमेल अकाउंट में, और साथ में अपने जीमेल अकाउंट का less secure app access on करेगा तो ही मेल जाएगा, नहीं तो मेल नहीं जाएगा, राइट। तो जो मेरी वीडियो सीरीज़ को देखता है ना उसको पता है मैं किस बारे में बात कर रहा हूँ, जिनको नहीं पता तो उनको पहले सीरीज़ देखनी चाहिए आई गेस. यहाँ से हम इस चीज़ को बंद कर लेते हैं और यहाँ पे मैं जाता हूँ और एक नया अकाउंट बना लेता हूँ। यहाँ पे अब क्योंकि ऑलरेडी कोई अकाउंट नहीं बना हुआ है तो मैं यहाँ पे क्या करता हूँ, W H O Monu Giri at the rate Gmail dot com. यहाँ पे मैंने ओह यहाँ पे तो नेम डालना, मैं क्या लिख रहा हूँ यार, मोनू गिरी। यहाँ पे अपना जेंडर सेलेक्ट कर लेता हूँ जो कि मेल है। यहाँ पे अपना ईमेल आईडी सेलेक्ट कर लेता हूँ जो कि ये है, और यूज़र नेम मैं यहाँ पे लिख देता हूँ हु मोनू गिरी, राइट। और यहाँ पे हम पासवर्ड डाल देते हैं, ठीक है, यहाँ पे मैंने पासवर्ड डाल दिया, देन साइन अप पे क्लिक करेंगे। तो यहाँ पे देखो जैसे हमने साइन अप फॉर्म को सबमिट किया हमें एरर दे रहा समथिंग इज रॉन्ग। अब यहाँ पे हमारे कोड में कोई गलती नहीं है, राइट, यहाँ पे कोड में कोई गलती नहीं है, यहाँ पे जो दिक्कत है वो हमारे डेटाबेस में है, क्योंकि अब अभी तक हम लोकल होस्ट पे अपना पूरा सब कुछ चला रहे थे तो ठीक है, पर जो रियल वेब होस्टिंग्स होती है उनका जो डेटाबेस होता है वहाँ पे कुछ कायदे कानून होते हैं जिनको हमने फॉलो नहीं किया है प्रोजेक्ट बनाते हो। अब उसको उसको कैसे फिक्स करना है, तो देखो सिंपली तुम्हें डेटाबेस मैनेजर पे जाना है और डेटाबेस मैनेजर पे जाने के बाद PHP में एडमिन खोल लेना। मैंने एक्चुअली बंद कर लिया मेरे ख्याल से, तो मैं वहाँ यहाँ पे वापस से खोल लेता हूँ PHP में एडमिन एंड वेट करते हैं थोड़ा एंड ओके, तो यहाँ पे देख सकते हो मेरा डेटा आ गया, ठीक है। अब देखो यहाँ पे हमने क्या गलती की है कि जैसे कि हमें हर एक कॉलम को एक डिफ़ॉल्ट वैल्यू देनी होती है, जैसे मैं बताना चाहता हूँ तुम्हें, तो यहाँ पे देखो यहाँ पे जो इसका फंक्शन होगा साइन अप का, राइट, उसमें हम सारा डेटा तो भेज रहे हैं यूज़र की तरफ से, पर कुछ डेटा जो ऐसे हैं जिनको हम नहीं भेज रहे हैं, जो हम चाहते हैं कि बाय डिफ़ॉल्ट सेट हो जाए। फॉर एग्जांपल मैं यहाँ पे आता हूँ, यूज़र्स पे आता हूँ, ठीक है, यूज़र्स पे आने के बाद इसके स्ट्रक्चर पे जाते हैं हम। अब यहाँ पे इसके स्ट्रक्चर पे मैं गया हूँ, ठीक है, तो यहाँ पे वेट करता हूँ। अब देखोगे यहाँ पे जो डिफ़ॉल्ट वैल्यू है, ठीक है, अकाउंट स्टेटस की, ये नन है, ठीक है, डिफ़ॉल्ट वैल्यू इसकी नन है जो कि गलत है। हम ऐसे इसे नहीं छोड़ सकते, हम ना ही अकाउंट स्टेटस का डेटा पास कर रहे हैं और ना ही हमने इसको डिफ़ॉल्ट वैल्यू दे रखी है, तो ये चीज़ गलत है, राइट, क्योंकि मैं इसको डिफ़ॉल्ट वैल्यू इसलिए नहीं दी क्योंकि ये इंट वेरिएबल है, बाय डिफ़ॉल्ट इसमें जीरो वैल्यू रहती है, तो डिफ़ॉल्ट इसको कोई वैल्यू नहीं मिली, इसलिए ये एरर शो कर रहा है, इसलिए हमारा ये साइनअप भी काम नहीं कर रहा। सेम गलती हमने बाकी टेबल्स में भी की होगी, तो हम वहाँ पर भी सुधारेंगे। फिलहाल के लिए हम यहाँ सुधारते हैं। यहाँ पे हमने डिफ़ॉल्ट इन सब का तो फर्स्ट नेम हम पास कर रहे हैं, लास्ट नेम पास कर रहे हैं, gender, email, user name, password, profile pic, ठीक है, इसकी एक डिफ़ॉल्ट वैल्यू दे रखी है तो कोई दिक्कत नहीं है। क्रिएटेड डेट और अपडेटेड डेट की भी डिफ़ॉल्ट वैल्यूज है तो उनकी भी कोई दिक्कत नहीं है, पर अकाउंट स्टेटस की कोई डिफ़ॉल्ट वैल्यू नहीं है। तो हमें यहाँ पे क्या करना है, हमें अकाउंट स्टेटस की एक डिफ़ॉल्ट वैल्यू देना है। तो मैं यहाँ पे जाके चेंज पे क्लिक कर लूँगा अकाउंट स्टेटस के, और यहाँ पे हम अपने अकाउंट स्टेटस को यानी ए सी अंडरस्कोर स्टेटस को एक डिफ़ॉल्ट वैल्यू दे देंगे जो कि ज़ीरो का होगा, जाहिर सी बात है, ठीक है। मैं यहाँ पे आ, वेट करते हैं, यहाँ पे एज डिफाइन करता हूँ और यहाँ पे ज़ीरो दे देता हूँ, ठीक है, दैट्स इट. हम इसे यहाँ पे सेव कर देते हैं, ओके। और अब अगर मैं इसको वापस से रिफ़्रेश करूँ, ओके करें, वापस से रिफ़्रेश करते हैं, तो हम देखेंगे हमारा जो है लॉगिन की तरफ रीडायरेक्ट हो गया। अब क्योंकि क्या बोला, deep site ahead, attacks on pictogram may be trick into going, ठीक है, ये चीज़ें इग्नोर करो क्योंकि ये free hosting है इसलिए इसे तुम्हें मैसेज शो कर रहा है। तो मैं यहाँ पे क्या करना है, visit to this unsafe website, ठीक है, सिंपली यहाँ पे क्लिक कर लेना है। तो तुम यहाँ पे अपने पिक्टोग्राम के लॉग इन स्क्रीन की तरफ आ चुके हो, राइट। यहाँ पे मैं क्या करता हूँ, अब यहाँ पे अगर मैं तुम्हें डेटाबेस दिखाऊँ यूजर्स का, राइट। तो यहाँ पे देखोगे तो यूजर्स में एक यूज़र ऐड हो चुका है, ठीक है। पासवर्ड हमारा इनक्रिप्टेड सब कुछ यहाँ पे ऐड हो चुका है। पहले तो हम ये जो डिफॉल्ट वाली चीज़ें है बाकियों में भी ठीक कर लेते हैं। सबसे पहले हम कहाँ पे ठीक करते हैं, ब्लॉक अंडरस्कोर लिस्ट में आते हैं। यहाँ पे देख लेते हैं कि यहाँ पे डिफॉल्ट वैल्यू की जरूरत है नहीं, मुझे नहीं लगता, क्योंकि दोनों ही वैल्यू हम पास कर रहे हैं, ठीक है। कमेंट्स में देख लेते हैं, कमेंट्स में हमें क्या डिफॉल्ट वैल्यू देने की ज़रूरत है, यहाँ पे देख लेते हैं। कमेंट क्रिएटेड एट और डिफॉल्ट वैल्यू क्रिएट होगा, कमेंट ठीक है, यूजर आईडी पोस्टेड, यहाँ पे भी जरूरत नहीं है। फॉलो अंडरस्कोर लिस्ट में आते हैं, यहाँ पे भी डिफॉल्ट वैल्यू की जरूरत नहीं है। डिफॉल्ट वैल्यू बेसिकली जो हम यूज़र की तरफ से पास नहीं कर रहे हैं और डेटाबेस में भी हमने सेट नहीं करा कि बाय डिफॉल्ट इसकी वैल्यू कुछ ऐसी होनी चाहिए। तो पोस्ट आईडी यूजर आईडी यहाँ पे भी जरूरत नहीं है। मैसेजेस, ओके, मैसेजेस में मेरे ख्याल से रीड अंडरस्कोर स्टेटस के अंदर हमने डिफॉल्ट वैल्यू नहीं दे रखी है, तो मैं यहाँ पे स्ट्रक्चर पे जाता हूँ मैसेजेस के अंदर, और मैसेज में स्ट्रक्चर पे जाने के बाद हमें दिख जाएगा कि हमने डिफॉल्ट वैल्यू दे रखी है कि नहीं दे रखी है। तो यहाँ पे डिफॉल्ट वैल्यू नहीं, रीड स्टेटस को मैंने डिफॉल्ट वैल्यू दे रखी है, message to user ID from user ID, ठीक है। तो मैंने यहाँ पे रीड स्टेटस को डिफॉल्ट वैल्यू दे रखी है। नोटिफिकेशन का हम चेक कर लेते हैं कि नोटिफिकेशन को हमने दे रखी है कि नहीं। यहाँ पे स्ट्रक्चर पे जाते हैं और यहाँ पे मैं वेट करता हूँ, एंड वेट करने के बाद यहाँ पे हम देखते हैं तो यहाँ पे डिफ़ॉल्ट वैल्यू और फ्रॉम यूज़र आईडी हम पास कर रहे हैं, मैसेज हम पास कर रहे हैं, रीड स्टेट, ठीक है। यहाँ पे मैंने डिफ़ॉल्ट वैल्यू दे रखी है। यहाँ पे पोस्ट आईडी भी हम पास कर रहे हैं तो पोस्ट हम, ठीक है। यहाँ पे अब मैं पोस्ट्स पे भी देख लेता हूँ, ठीक है। पोस्ट पे created at post text post underscore E M G, यहाँ पे हम स्ट्रक्चर पे चले जाते हैं एक बार और यहाँ पे देख लेंगे तो यहाँ पे हमारे पोस्ट टेक्स्ट को, पोस्ट टेक्स्ट तो ऑप्शनल चीज़ है, राइट। तो यूज़र को यहाँ पे डिफॉल्ट वैल्यू नहीं दे रखी है, तो हम क्या करते हैं, अब यहाँ पे डिफॉल्ट वैल्यू देने की जरूरत भी नहीं है, क्यों? क्योंकि एक टेक्स्ट फील्ड है, राइट। हमें जो डिफॉल्ट वैल्यू देने की जरूरत होती है वो नन इंट टाइप के चीज़ों को देने की जरूरत होती है। इंट टाइप यहाँ पे नन नन है, और वैसे भी यूजर I D I D हम पास करें तो यहाँ पे हमें डिफॉल्ट वैल्यू देने की जरूरत नहीं, हमें सिर्फ उन्हीं की डिफॉल्ट वैल्यू देनी होती है जिनका डेटा हम यहाँ पे चाहते हैं और जिनका डेटा हमने फॉर्म के थ्रू भेजा भी नहीं है। जैसे हाँ रीड स्टेटस हो गया, राइट, यूजर्स के अंदर अकाउंट स्टेटस हो गया, वो तो हम बाय डिफॉल्ट अपने आप जनरेट करें डेटाबेस के अंदर, इसीलिए मुझे पता है थोड़ा कंफ्यूजिंग है बट समझो, ठीक है। तो यहाँ पे इतनी चीज़ें फिक्स करने के बाद हमारी वेबसाइट वर्किंग हो गई है। मैं यहाँ पे क्या करता हूँ, लॉगिन कर लेता हूँ। यहाँ पे मैं लिख लेता हूँ whomonugiri@gmail.com, यहाँ पे पासवर्ड लिख लेते हैं, ठीक है, एंड then sign in पे क्लिक करते हैं। ओके, तो यहाँ पे बहुत सारे एरर आ रहे हैं, S M T P dot Gmail dot com, जाहिर सी बात है। अब ये एरर्स हमें क्यों देखने को मिल रहा है, ये एरर्स हमें इसलिए देखने को मिल रहा है क्योंकि जो हमारा सेंड मेल वाला फंक्शन है वो नहीं चल रहा है, ठीक है, जाहिर सी बात है। तो ये मैसेज तुम्हें देखने को मिलेगा। अब इस चीज़ का हम कुछ नहीं कर सकते क्योंकि हमने वहाँ पे ईमेल आईडी और पासवर्ड नहीं डाल रखा। अगर तुमने वहाँ पे ईमेल आईडी और पासवर्ड डाल रखा होता तो ये मैसेज तुम्हें देखने का नहीं मिलता। तो क्योंकि मुझे पता है कि एडमिन मतलब एडमिन का जो एक्सेस है वो भी मेरे पास है, तो मैं डायरेक्ट यहाँ पे जाके अपना अकाउंट ऑन कर लेता हूँ, या तो डायरेक्ट डेटाबेस में जाएंगे क्योंकि हम एडमिन है, राइट, हम कुछ भी कर सकते हैं। तो हम यहाँ पे जाएंगे और यहाँ पे अपना अकाउंट वन पे कर देंगे, मतलब मैं अपना अकाउंट यहाँ पे क्या कर रहा हूँ, एक्टिव कर रहा हूँ। मैंने यहाँ पे अपना अकाउंट एक्टिव कर दिया। अब अगर मैं यहाँ पे आकर रिफ्रेश करूँ, कंटिन्यू पे क्लिक करूँ, राइट। तो देखोगे मैं अपने होम पेज पे आ गया, राइट, सुपर कूल। मैं यहाँ से एक नया फ़ोटो ऐड कर लेता हूँ। चूज़ प्रोफाइल पे जाते हैं एंड चूज़ प्रोफाइल के बाद जाने के बाद मैं यहाँ पे कोई भी एक इमेज सिलेक्ट कर लेता हूँ। For example let's say something cool. Okay, मैं ये वाली फ़ोटो अपलोड कर लेता हूँ, ठीक है, श्री कृष्ण की, और यहाँ पे पोस्ट पे क्लिक कर देते हैं। अब मैं वेट करता हूँ तो आप देख सकते हो न्यू पोस्ट एडेड यहाँ पे दिख रहा है और यहाँ पे जो पोस्ट है मेरी एडेड हो चुकी है। मैं यहाँ पे प्रोफाइल पिक भी अपनी एडिट कर सकता हूँ। edit profile पे चले जाते हैं, यहाँ पे देख सकते हो चूज़ प्रोफाइल का ऑप्शन आ रहा है। मैं चूज़ फाइल पे जाता हूँ और यहाँ पे एक प्रोफाइल पिक को सेट कर लेता हूँ अपने बढ़िया सी। ओके, तो या तो यहाँ पे मैंने एक प्रोफाइल पिक अपनी सिलेक्ट कर लिया, ठीक है। मैं यहाँ से अपडेट प्रोफाइल पे क्लिक करता हूँ एंड वेट करता हूँ और यहाँ पे देख सकते हो मेरी प्रोफाइल पिक जो है वो अपडेट हो चुकी है, ठीक है। तो यार इट्स प्रीटी कूल और ये वर्किंग है, सभी चीज़ें, नोटिफिकेशन हमारा यहाँ पे है, हमारा मैसेज यहाँ पे, और मेरे हिसाब से ये वर्क करना चाहिए। मैं काम करता हूँ अपने फ़ोन में भी आ, इस वेबसाइट को खोल लेता हूँ और अपने फ़ोन से क्या करता हूँ, यहाँ पे एक अकाउंट बना लेते हैं। हम जाते हैं यहाँ पे, मैं एडमिन पैनल भी खोल लेता हूँ, एक काम करता हूँ, ठीक है। यहाँ पे स्लैश एडमिन, के यहाँ पे एडमिन पैनल आ गया। मुझे एडमिन का पता है कि क्या है, तो मैं एडमिन पैनल की डिटेल्स यहाँ पे डाल लेता हूँ। साइन इन पे क्लिक कर देते हैं और यहाँ पे हम देखते हैं तो यहाँ पे हमारे पास एडमिन पैनल हमारा आ गया, ठीक है। यहाँ पे डैशबोर्ड है, यहाँ पे ये यूज़र है जिसको मैं ब्लॉक कर सकता हूँ, यहाँ से ऐसे ब्लॉक हो गया एंड देन अनब्लॉक कर सकता हूँ, ठीक है। यहाँ पे क्लिक करके यूज़र के थ्रू लॉगिन भी कर सकता हूँ। अगर मैं लॉगिन यूज़र पे क्लिक करूँ यहाँ पे तो देख सकते हो मैं एज इस यूज़र लॉगिन हो चुका हूँ, ठीक है। मैं एक नया अकाउंट बना लेता हूँ जल्दी से अपने फ़ोन के अंदर, ताकि मैं उसके थ्रू यहाँ पे चैट कर सकूँ और चैट और नोटिफिकेशन वाला सिस्टम भी हम चेक कर लें कि वर्क कर रहा है कि नहीं। ओके, तो यहाँ पे मैंने साइन अप कर लिया है। मैं अब अपने एडमिन पैनल पे आता हूँ यहाँ पे और यहाँ पे रिफ्रेश करूँगा तो मुझे मेरा जो अभी मैंने अकाउंट अपने फ़ोन से लॉगिन किया वो भी मतलब फ़ोन से क्रिएट किया जस्ट, वो भी यहाँ पे दिखेगा, देख सकते हो डेव निंजा, ठीक है। मैं यहाँ से अपने आप को वेरीफाई कर लेता हूँ। वेरीफाई करने के बाद मैं यहाँ से लॉगिन कर लेता हूँ। एडमिन किसी को भी वेरीफाई कर सकता है, तो कोई इसकी दिक्कत वाली बात नहीं है। मैं यहाँ पे लॉगिन कर रहा हूँ। ओके, मैंने यहाँ पे लॉगिन कर लिया है, ठीक है। तो मैं अब अपने इस डैशबोर्ड पे आता हूँ, ठीक है। यहाँ पे देख सकते हो मुझे क्या दिख रहा है, मुझे मेरा अकाउंट दिख रहा है, ठीक है। फ़ोन में जो फ़ोन का जो यूआई है अभी उतना रिस्पॉन्सिव नहीं होगा, तो हो सकता है फ़ोन में तुम्हें थोड़े ख़राब तरीके से दिखे, ठीक है। यहाँ पे ये सजेशन वाली चीज़ पूरी तरीके से हाइड ना हो, बट ठीक है, हम देखेंगे इसको कैसे सॉल्व करना है। फ्रंट एंड में भी हम बाद में फिक्स कर दें, ठीक है। तो फिलहाल देखो यहाँ पे कोई यूज़र नहीं दिख रहा, मैं इसको रिफ्रेश करूँगा तो यहाँ पे मैं खुद को देख पाऊँगा। देख सकते हैं यहाँ पे, यहाँ पे मैंने खुद को फॉलो कर लिया और फॉलो कर लिया तो मेरे पास फ़ोन में नोटिफिकेशन भी आ चुका है फॉलो का, ठीक है, कि किसने मुझे फॉलो किया है। और मैं अब क्या कर रहा हूँ, मैं अब इसको फॉलो बैक कर रहा हूँ और यहाँ पे मैंने फॉलो बैक, तो यहाँ पे मैंने फॉलो कर लिया, ठीक है। मैं यहाँ पे रिफ्रेश करता हूँ तो देखो यहाँ पे नोटिफिकेशन आ चुका है मुझे, Dev Ninja started following you, ठीक है। तो यहाँ पे हमने नोटिफिकेशन भेज पा रहे एक दूसरे का। मैं यहाँ से क्या करता हूँ, मैसेज करता हूँ मोनूगिरी को, ठीक है। रियल टाइम पे मैसेज, तो मैसेज रीड या मैसेज आया है ये जानने के लिए मुझे पेज को रिफ्रेश करने की जरूरत नहीं। मैं यहाँ से सीधा मैसेज करता हूँ, hi Dev Ninja, hi Monu, send, और यहाँ से मैसेज। अब क्योंकि देखो रियल टाइम है बट ये जो सर्वर है वो free hosting का है, तो बहुत ही धीरे मैसेज आए ये भी हो सकता है। मैं अगेन बोल रहा हूँ free hosting से तुम कुछ खास उम्मीद नहीं कर सकते। अब यहाँ पे देख सकते हो जैसे मैंने यहाँ पे मैसेज भेजा था, यहाँ पे मैसेज पे वन लिखा रहा है, मैं इस पर क्लिक करूँगा, देख सकते हो यहाँ पे डेव निंजा लिखा आ गया, यहाँ पे हाई मोनू लिखा आ गया। मैं राइट इस पर क्लिक करूँगा तो मेरे सामने ये पॉपअप बॉक्स खुल गया। मैं यहाँ से रिप्लाई कर लेता हूँ, हाई डेव निंजा, और यहाँ से मैं क्या करता हूँ मेल भेज देता हूँ, तो यहाँ देख सकते हो सेंड हो चुका है, ठीक है। तो देखो इसी तरीके से हमने यहाँ पे बना लिया। अब देखो free hosting है, अगेन मैं बोल रहा हूँ, तो ये मे बी इसके कुछ फीचर्स इतने अच्छे से काम ना करे जितने अच्छे ये लोकल होस्ट पे काम कर रहे थे, राइट। बट मैंने तुम्हें एक मोटा मोटा आइडिया दे दिया कि कैसे रियल होस्टिंग पे किसी प्रोजेक्ट को डालते हैं, खासकर 000webhost पे, राइट। तो I hope you like this video. अगर तुम्हें कोई भी डाउट क्वेश्चन है तो नीचे कमेंट कर सकते हो। मैं मिलता हूँ तुमसे और मज़ेदार कंटेंट के साथ। बहुत सारी चीज़ें सोच रखी हैं, सब बनानी है, सब अपलोड करनी है। तो तब तक के लिए कीप प्रैक्टिसिंग, बाय बाय।